और अभी अभी मैंने मार्केटिंग में एक स्मूथ मूव के बारे में भी सीखा है। इसके कैटलॉग को पहले से बहुत छोटा रखा है ताकि जब सेल्समैन इस किताब को पढ़े तो उन्हें मेन बातें एक ही पेज में सीखने को मिल जाए। इस तरीके से वो इस टेक्निक को जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। ये बुक मुझे बहुत पसंद आई। 1930 के बाद पहली बार ऐसी बुक पब्लिश हुई है।
हमें दिक्कत पेश आ सकती है
कैसी दिक्कत?
क्योंकि इंटरव्यू कर पाना अलीना के बस का काम नहीं है। ये स्टार्स को सवाल पूछते वक्त फैक्ट्स को हवा में उड़ा देती है। सोसाइटी सेगमेंट होस्ट को हर फैक्ट के बारे में पता होना चाहिए।
आज तक मेरे काम से किसी को दिक्कत नहीं हुई है। मैं एक प्रोफेशनल हूँ।
फिर तुम्हारे शो की रेटिंग्स इतनी लो क्यों है? अस्पताल में बहुत खर्चा हुआ होगा।
नहीं, इतना खर्चा तो नहीं हुआ।
जाओ, इससे अपने लिए कपड़े खरीद लेना, हेयर कलर करवा लो, स्पा में जाओ। तुम्हें काम की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, बस अपना ख्याल रखो।
तुमने हमारी इंटीमेसी के बारे में भी सब बता दिया।
डार्लिंग, तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो। ये इंटरव्यू कंपनी के लिए बहुत अच्छी प्रमोशन साबित हुई। इससे हमारे व्यूअर्स बढ़ेंगे और ऑडियंस के साथ क्लाइंट्स भी। मैंने ये सब कंपनी की इमेज और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए किया है, समझे?
अभी भी दर्द हो रहा है क्या?
नहीं, अब मैं ठीक हूँ।
Yana, मुझे लगता है आज तुम्हें काम पर नहीं जाना चाहिए। एक दिन की छुट्टी ले लो ना, थोड़ा आराम करो। तुम्हारे पैर को भी थोड़ा आराम मिलेगा। याद है ना, डॉक्टर ने कहा था कि तुम्हें कुछ दिनों के
माँ, मैं घर पर बैठे बैठे बोर हो जाऊंगी, प्लीज़ जाने दीजिए।
हाँ, तुम हमेशा जिद करती हो। तुम्हें हीरो बनने के लिए किसने कहा था बोलो?
मैं कोई हीरो नहीं हूँ, मैं तो बस काम कर रही थी। उस वक्त मैं वहाँ ना जाती तो Ana को चोट लग जाती।
Ana, कैसी हो तुम? आज इतनी सुबह आ गई हो?
हाँ, सुबह जल्दी आ गई हूँ। सब लोग कहाँ हैं?
Ana, तुम आई हो?
Hi mom, good morning.
सब ठीक तो है ना?
हाँ, सब ठीक है। मुझे आप सबकी याद आ रही थी, इसलिए सोचा स्टूडियो जाने से पहले आप सबसे मिल लेती हूँ।
<laughs> क्या तुम्हें मेरी भी याद आ रही थी?
हाँ हाँ ज़रूर। Yana कहाँ है?
वो अपने रूम में है, लेकिन उठी हुई है। आ ही गई हो तो साथ में नाश्ता करते।
पहले मैं Yana से मिल लेती हूँ, फिर खा लूँगी।
नाश्ता किए बिना जाने नहीं दूंगी तुम्हें।
<laughs> हाय देर, कैसी हो?
हेलो।
तुम्हारा पैर कैसा है?
बस कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगा।
ये लो। अस्पताल में बहुत खर्चा हुआ होगा।
नहीं, इतना खर्चा तो नहीं हुआ।
जाओ, इससे अपने लिए कपड़े खरीद लेना। हेयर कलर करवा लो। स्पा में जाओ। तुम्हें काम की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। बस अपना ख्याल रखो। कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर के बिना शूट नहीं रुकने वाला।
थैंक्स, पर मुझे तुम्हारे पैसे नहीं चाहिए, मेरे पास बहुत हैं।
लेने तो तुम्हें पड़ेंगे या ना? मैं तुम्हें प्यार से दे रही हूँ। पहली बार अपनी कमाई को मैं तुमसे शेयर कर पा रही हूँ।
पहली बार से क्या मतलब है? तुम तो हमेशा से मेरा ख्याल रखती हो, तुमने मेरे कर्जे भी चुकाए हैं।
मेरा मतलब अपने नए काम से आए हुए पैसों से। वैसे भी तुमने मेरी बहुत मदद की है, इसलिए ये पैसे हम दोनों के हैं, समझी?
अगर तुम्हारा इतना ही मन है तो प्लीज़ ये पैसे मॉम को दे दो।
तुम बहुत ज़िद्दी हो।
आज तुम दूसरी इंसान हो जिसने मुझसे ये बात कही। अभी अभी मॉम ने भी यही कहा था।
आना Yana, चलो नाश्ता तैयार है।
चलो नाश्ता करते हैं।
क्या किसी को ओजाना का कॉल आया है? किसी की बात हुई है उससे?
नहीं, मुझे तो नहीं आया।
ठीक है, कोई बात नहीं, मैं चलती हूँ।
हम्म।
हम्म, दादी, मैं आपसे शाम को मिलती हूँ।
अरे तुम कहाँ जा रही हो? थोड़ी सी मदद भी कर लो हमारी।
दादी, मैं बहुत बिज़ी हूँ, एक मिनट के लिए भी यहाँ नहीं रुक सकती। आप एक काम करो, ये सब फेंक दो, हम नया खरीद लेंगे।
कैरोलिना, तुम एक यंग लड़की हो, तुम मर्द नहीं हो। तुम्हें घर के काम करने की आदत होनी चाहिए, समझ गई? तुम्हें हर वक्त काम की ही पड़ी रहती है। तुम्हें याद भी है तुम पिछली बार डेट पर कब गई थी?
दादी, ये तो मुझे सच में याद नहीं है। आप किस ज़माने में जी रही हैं? आज अगर औरत अपना करियर बनाने में बिज़ी रह सकती है तो वो मर्द नहीं बन जाती। अगर मुझे किसी लड़के से टकराना होगा तो उसके मिलते ही मैं आपको बता दूँगी। आपको फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म। अपने ऑफ़िस के अलावा ये अगर कहीं और जाएगी नहीं तो उसे अच्छे लड़के मिलेंगे कहाँ? अपने घर पर? या तो कंप्यूटर पे लगी रहती है या फ़ोन पे बातें करती रहती है।
क्या ये पानी है?
हाँ, ये पानी ही है। आप घबराइए मत, हम उस औरत को पकड़ने की पूरी कोशिश करेंगे और आपका सामान वापस दिला देंगे। लेकिन मैं सच बताऊं तो इसके चांसेस बहुत कम हैं। इसीलिए अच्छा होगा कि आप अपने परिवार से किसी की मदद मांग लें।
हम्म, ये तुम्हारे घर पर बने खाने से कहीं ज्यादा अच्छा है। एक बार चख कर देखो। हम्म, चलो भी।
Ana, तुम्हें पूरे दिन काम करना है, तुम्हें स्ट्रांग रहना होगा। खाओ।
मैंने कहा ना तुम्हारे घर पर तुम्हें ऐसा नहीं मिलेगा। एक बार चख कर देखो, फिर मुझे बताओ तुम्हें अच्छा लगा या नहीं। हम्म,
हम्म,
Ana,
मुझे आप सब लोगों के साथ बिताया वक्त बहुत याद आता है, जब हम एक साथ रोज़ ब्रेकफास्ट किया करते थे।
फिर तो तुम्हें यहाँ रोज आना चाहिए। जब भी तुम्हें वक्त मिले आ जाया करो, हमें बहुत खुशी होगी।
हम्म।
तुम्हारी बहन बिल्कुल ठीक कह रही है। नाश्ता यहीं किया करो, मन करे तो डिनर भी, जो तुम्हें अच्छा लगे।
कैसे हो बेटा? आज का प्लान क्या है तुम्हारा?
कुछ खास नहीं, अगले केमिस्ट्री टेस्ट की तैयारी कर रहा हूँ।
ठीक है, मैं भी ठीक हूँ।
आप कैसे हैं पापा? आपने मुझे बताया नहीं, कल रात वाली औरत आपकी क्या लगती है?
मैंने तो तुम्हें बताया था, वो मेरी दोस्त है। मैं उसे कुकिंग क्लास में मिला था, उसका नाम ओजाना है। सब कुछ तो तुम्हें बता चुका हूँ।
वो आपके साथ फ्लर्ट कर रही थी और आप इग्नोर कर रहे थे,
कौन किसे इग्नोर कर रहा था?
और वो आपसे नाराज भी थी कि आपने उसे कॉल क्यों नहीं किया। और उससे पहले आपकी रेस्टोरेंट वाली दोस्त भी यहाँ आई थी, जिसे आपने अंदर नहीं बुलाया था। पापा, आप इन दोनों को डेट कर रहे हो ना?
हे, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। ना तो मैंने ओजाना से प्रॉमिस किया है, ना ही ल्यूबा से। ल्यूबा, उसका मर्दों के बारे में थोड़ा हाई स्टैंडर्ड है और मैं उसके लायक नहीं हूँ। अब मेरी भूख मर गई। हम्म, अगर उसे पता चला कि मेरा एक बेटा है और मेरा क्रिमिनल रिकॉर्ड भी है तो वो मुझसे कभी बात नहीं करेगी, मुझे पता है।
<clears throat> तो आप उससे प्यार करते हैं इसलिए झूठ बोल रहे हैं?
मैं मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मैं किसी से प्यार नहीं करता। तुम ये क्या बात कर रहे हो? खाओ।
<laughs>
हाँ ठीक है, मैं उसे पसंद करता हूँ।
लेकिन इतना भी पसंद नहीं करता कि मैं उससे शादी कर लूँ। उसका मेरे साथ कोई फ्यूचर नहीं है, मैं अच्छी तरह जानता हूँ।
पापा, आप जानते हैं मैं आपका भला चाहता हूँ, आप शादी कर सकते हैं। लेकिन आप ये सारी बातें मुझे बताते क्यों नहीं? फिर भी मुझे पता चल जाता है, मैं ये समझ सकता हूँ। बस दोबारा किसी मुसीबत में मत फंस जाना।
मैं किसी मुसीबत में नहीं फंसूँगा, तुम मेरी फ़िक्र मत करो। मैं सुधर चुका हूँ।
तुम ठीक हो?
हाँ, मैं ठीक हूँ, थैंक यू।
तुम्हारे पैर में इतना दर्द है और तुम सीढ़ियों से आ रही हो। तुमने लिफ्ट क्यों नहीं ली?
मुझे शुरू से आदत है। मुझे वॉक करना पसंद है। तुम अपनी बताओ, तुम सीढ़ियों से क्यों आ रहे हो?
मैं पूरे दिन ऑफ़िस में ही बैठा रहता हूँ, इसलिए सीढ़ियों का इस्तेमाल करता हूँ। वैसे मैं भी तुम्हारे साथ वॉक करना पसंद करूँगा। <laughs> वैसे तुम्हें बार बार गिरने की आदत है क्या? जब मैं पहली बार तुमसे मिला था तब भी तुम ऐसे ही यहाँ पर गिर गई थी और तुम्हारे नी में भी चोट आई थी। मुझे लगता है तुम्हें वो बात याद नहीं है।
अगली बार मैं ध्यान से सीढ़ियाँ चढ़ूँगी ताकि तुम्हें ये ना लगे कि मुझे बार बार गिरने की आदत है।
हम्म, मुझे नहीं पता था तुम्हें मार्केटिंग में भी इंटरेस्ट है।
हाँ, ये बात तो मुझे भी नहीं पता थी। मैंने तो बस आना की शेल्फ पर से ये बुक उठा ली। जब पढ़नी शुरू की तो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी। और अभी अभी मैंने मार्केटिंग में एक स्मूथ मूव के बारे में भी सीखा है। इसके कैटलॉग को पहले से बहुत छोटा रखा है ताकि जब सेल्समैन इस किताब को पढ़े तो उन्हें मेन बातें एक ही पेज में सीखने को मिल जाए। इस तरीके से वो इस टेक्निक को जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट कर पाएँगे। ये बुक मुझे बहुत पसंद आई। 1930 के बाद पहली बार ऐसी बुक पब्लिश हुई है। क्या मैंने कुछ गलत कह दिया?
जानती हो, जब मैं Ana से मिला था उस वक्त वो एक फ्रेशर थी और उसने मुझे बताया था कि वो इसी तरह का जॉब करना चाहती थी जिसके बारे में तुमने अभी मुझे बताया।
हाँ, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? हम दोनों बहनें हैं, सेम इंटरेस्ट हो सकता है।
बात सिर्फ़ इतनी ही नहीं है, उसने मुझे कैटलॉग के बारे में भी बिल्कुल यही कहानी बताई जो तुमने मुझे बताई।
अब मुझे जाना होगा।
मुझे भी जाना होगा। अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो तो मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ? तुम्हें चोट लगी है, तुम्हारा इस तरह वॉक करना ठीक नहीं है।
हेलो डेनिस,
हाय।
फिक्र मत करो, मैं इसे ले जाऊंगा।
ओके, अब मुझे यकीन है कि Yana का ख्याल अच्छे से रखा जाएगा। Take care, have a nice day.
एक प्लेट डम्पलिंग्स और दो प्लेट नूडल्स चाहिए, गार्लिक सॉस एक्स्ट्रा डालना और कैबेज भी चाहिए मसाले वाला।
बहुत जल्दी है क्या?
हाँ सुनो,
बोलो।
आज काम के बाद तुम क्या करने वाले हो?
अभी कुछ सोचा नहीं है, शायद घर जाकर आराम करूंगा।
आ, मेरा भी कोई प्लान नहीं है तो आ,
हम्म, हम दोनों वॉक पर चल सकते हैं।
पूरा दिन अपने पैरों पर खड़े रहकर शाम को मुझे वॉक करने के लिए नहीं जाना है। मैं किसी जगह आराम से बैठना चाहूंगी, किसी शांत जगह जहां हम बात कर सकें।
तो फिर हम यहीं पास वाले पिज़्ज़ा कॉर्नर पर बैठ सकते हैं। वहाँ हमें इवनिंग डिस्काउंट भी मिल सकता है।
पैसे क्यों वेस्ट करें, तुम्हारे घर पर मिलते हैं।
बहुत बुरा आइडिया है। अच्छा होगा हम पिज़्ज़ा ही खा लें। मेरा घर बहुत गंदा है और मेरे पड़ोस वाले शराबी हैं।
आज तुम्हें सच बताना ही होगा, तुम कभी मुझे अपने घर क्यों नहीं बुलाते? मेरे घर तो हजारों बार आ चुके हो, लेकिन मैं तुम्हारे घर एक बार भी नहीं आई हूँ। वहां आखिर क्या छुपा हुआ है? किसी की डेड बॉडी या खूंखार आतंकवादी या फिर तुम्हारी बीवी?
मैं शादीशुदा नहीं हूँ। बात यह है कि मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम मुझे दूसरे लड़कों की तरह छिछोरा और मौका परस्त समझो। तुम दूसरी औरतों की तरह नहीं हो।
क्या क्या मतलब? कौन सी दूसरी औरतें? तुम्हारी जिंदगी में और कितनी औरतें हैं?
मैं तो बस यूं ही कहा था। तुम मेरी बात समझती क्यों नहीं हो? तुम मेरी बात समझने की कोशिश करो। अगर मैं किसी औरत को अपने घर पर ले गया तो इसका मतलब हुआ मैं उसे साथ रखना चाहता हूँ। समझो ना। अब तुम ये मत सोचना कि तुम्हारे बारे में मैं वैसा सोचता हूँ जैसा कि तुम कोई आम औरत हो। ल्यूबा, तुम किसी और दूसरी औरत की तरह नहीं हो।
अब लाइटिंग परफेक्ट है। ठीक है, पिछले एपिसोड में लाइटिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी। जल्दी कुछ फाइनलाइज करना होगा। लेफ़्ट साइड की लाइट्स को थोड़ा कम करना होगा, उसके साथ ही फाइनल रिजल्ट्स में हम सिस्टम में थोड़े से चेंजेस कर सकते हैं।
ओके।
चलो शुरू करते हैं।
एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मी, मैं यहाँ अपनी पोती से मिलने आई हूँ।
जी बोलिए।
वो इसी चैनल में काम करती है। वो अपने ऑफिस में होगी, उसका ऑफिस ढूंढ रही थी, शायद मैं गुम हो गई हूँ।
<laughs> सारे ऑफिस थर्ड फ्लोर पर हैं। ये सेकंड फ्लोर है, मैं किसी को कह देता हूँ आपको।
नहीं, तुम किसी को मत कहो, मुझे खुद ही वहाँ क्यों नहीं छोड़ आते?
ठीक है, अगर आप चाहती है तो। सुनो, मैं अभी पाँच मिनट में आता हूँ।
ठीक है सर।
आइए चलिए।
माफ करना बच्चों, बहुत बहुत शुक्रिया।
प्लीज़ शुक्रिया मत कहिए।
तुम्हारा नाम तो मैंने पूछा ही नहीं।
एंड्री,
एंड्री, मेरा नाम कैटरीना है।
आपसे मिलकर खुशी हुई।
तुम यहाँ पर क्या काम करते हो?
मैं यहाँ डायरेक्टर हूँ।
ओह, तुम्हारी उम्र तो बहुत छोटी सी लग रही है। इतनी छोटी सी उम्र में डायरेक्टर बन गए हो।
<laughs> मैं तीस साल का हूँ। ये रहा ऑफिस, हम पहुँच गए।
तुम्हारा फिर से शुक्रिया। अब तुम बुरा ना मानो तो एंड्री, क्या मैं कभी तुम्हारा शूट देखने आ सकती हूँ? मैं देखना चाहती हूँ कि तुम लोग आखिर शूट कैसे करते हो। मैंने कभी शूटिंग नहीं देखी।
हाँ ज़रूर, बताइए कब आना चाहती हैं आप?
हाँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें अपना नंबर मुझे देना होगा। यहाँ आने से पहले तुम्हें कॉल करके बता दूंगी मैं।
ये लीजिए, ये मेरा कार्ड है, इस पर मेरा नंबर लिखा है, मुझे कॉल कर दीजिएगा।
हम्म हम्म ओ
माफ़ कीजिए पर मुझे अब जाना होगा।
हम्म हाँ हम्म।
हेलो अ, कैसे हैं आप? मैंने अभी-अभी जॉब के लिए आपका एक ऐड देखा था। अ, जॉब किसी और को मिल गई है। हेलो अ, अब क्या करूँ? अब अब मैं क्या करूँ? फ़ोन की बैटरी भी डेड हो गई है। उसने मेरा चार्जर भी चुरा लिया। मुझे जल्दी काम ढूंढना होगा। लेकिन अब मैं जॉब कैसे ढूंढूं?
डार्लिंग, <laughs> क्या तुमने मुझे यहाँ बुलाया?
ये सब क्या है ना?
क्या हुआ है? तुम्हें अच्छा नहीं लगा? काफ़ी अच्छा इंटरव्यू था, उन्होंने मेरे वर्ड्स को ट्विस्ट नहीं किया।
ये तुम्हारे हिसाब से ठीक है। क्या हमारे पर्सनल रिलेशनशिप के बारे में सबको बताना ज़रूरी था?
मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा है।
मैंने इंटरव्यू में यही कहा है कि मुझे अपने पति पर फख्र है। मैं सबको बताना चाहती थी कि मैं कितनी लकी हूँ।
तुम्हें नहीं लगता कि रिलेशनशिप्स को पर्सनल रखा जाना चाहिए? तुम हमारी पर्सनल बातों को इस तरह कैसे शेयर कर सकती हो? तुमने हमारी इंटीमेसी के बारे में भी सब बता दिया।
डार्लिंग, तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो। ये इंटरव्यू कंपनी के लिए बहुत अच्छी प्रमोशन साबित हुई। इससे हमारे व्यूअर्स बढ़ेंगे और ऑडियंस के साथ क्लाइंट्स भी। मैंने ये सब कंपनी की इमेज और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए किया है, समझे?
मैं दिन रात तुम्हें समझने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन तुम में जो ये बदलाव आया उसे मैं एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा हूँ। ओके, तुम हमेशा से अपने काम से काम रखती थी। तुम्हें इन गॉसिप्स में कभी कोई इंटरेस्ट नहीं था। तुम ऐसी चीजें करके आखिर जताना क्या चाहती हो? ऐना, तुम्हें नहीं लगता यह सब गलत है? आखिर तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है?
ये जो नया काम कर रही हूँ, इसमें एक्सपोजर की ज़रूरत है। पर डार्लिंग, मैं प्रॉमिस करती हूँ परिवार मेरी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। लेकिन क्या करूँ, एक टीवी होस्ट को अपने परिवार के अलावा ऑडियंस के बारे में सोचना पड़ता है।
मैं तुम्हारी बातें समझ सकता हूं, लेकिन प्लीज मेरा और मेरी फैमिली का इस्तेमाल करना बंद कर दो और हमारे रिलेशनशिप को इस तरह प्रमोट मत करो।
आइंदा से ऐसा नहीं करूँगी। तकलीफ देने के लिए माफ़ी चाहती हूँ। मैं अपनी गलती पर शर्मिंदा हूँ।
आप खुश हैं ना दादी माँ? आपने देख लिया ना कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। यहाँ मुझे कोई टॉर्चर नहीं कर रहा और मैं उदास भी नहीं हूँ।
हाँ हाँ, अब मेरे दिल को तसल्ली हो गई है। तुम्हारा ऑफिस तो बहुत ही बढ़िया है।
आपने ऑफिस भी देख लिया है।
हाँ, मैंने पूरा ऑफिस देखा है और मुझे बहुत खुशी भी है कि यहाँ लोग तुम्हारी रिस्पेक्ट करते हैं, तुम्हारी बात मानते हैं और तुम्हारे कलीग भी बहुत इंटरेस्टिंग लोग हैं। क्या तुम उनके साथ वक्त बिताती हो?
हाँ, मैं उनसे रोज़ मिलती हूँ।
हम्म, क्या यहाँ पर कोई खास इंसान भी है? हम्म, कुछ ऐसा जो मैं नहीं जानती हूँ?
<laughs> नहीं, ऐसा कुछ नहीं है दादी माँ।
नहीं नहीं, मैं तो बस मजाक कर रही थी। अरे हाँ, याद आया, मैं तुम्हें बताना तो भूल ही गई थी। मैं गलती से सेट पर चली गई थी। वहाँ काफी बोरिंग माहौल है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। तुम्हें वहाँ जाना चाहिए।
ठीक है।
अहं, अब मुझे घर जाना चाहिए। आज तुम्हारी माँ खाना बना रही है, कहीं मेरी गैर मौजूदगी में घर ही ना जला दे। <laughs> अब चलती हूँ, शाम को जल्दी मिलते हैं।
ठीक है।
बाय।
दादी मुझे सेट पर जाने के लिए क्यों कह रही हैं?
हाँ।
वेलेरिया, बुरा मत मानना, लेकिन तुम्हें किचन से दूर ही रहना चाहिए। अब मुझे ये बताओ कि क्या तुम में से किसी की भी उस ओजाना की बच्ची से बात हुई है?
मैंने तो उसे कॉल किया था लेकिन उसने नहीं उठाया।
फ़ोन तो मैंने भी किया था। पहले तो उसने उठाया नहीं, फिर उसकी बैटरी डेड हो गई थी।
तो फिर हम कल से एक नई कुक की तलाश शुरू कर देते हैं।
लेकिन ओजाना अच्छी थी <laughs> और फनी भी बहुत थी।
क्या पता वो कहाँ है और क्या कर रही होगी।
वो तो हमारे बिना भी जी लेगी, लेकिन हम ये खाना खाकर जीते जी मर जाएंगे, फिर भी इसे खाना तो पड़ ही रहा है।
आ, मेरे पास एक आइडिया है। चलो बाहर चलते हैं डिनर के लिए।
कमाल का आइडिया है, लेकिन एक ही शर्त पर, ट्रीट मेरी तरफ से होगी।
तुम क्यों पे करोगे? डिनर की ट्रीट मेरी तरफ से है। मैंने ब्रेकफास्ट बड़ा खराब बनाया है, यही मेरी सजा है। बस बात खत्म होती है।
हाँ।
आई लव यू मॉम।
चलो चलते हैं।
आई लव यू टू बेटा।
हाँ ठीक है। ओजाना?
ओजाना, तुम तुम यहाँ क्यों बैठी हो और रो क्यों रही हो?
क्या तुम ठीक हो? कुछ बोलती क्यों नहीं?
मैं कुछ बोलने लायक नहीं बची हूँ।
तुम चोरों की तरह यहाँ क्यों आती जाती रहती हो?
मैं मैं न, नहीं नौकरी ढूंढने की कोशिश कर रही थी और फिर वो
चुप रहो, पहले अपने आप को संभाल लो। हाथ मुंह धोकर आओ। जाओ अंदर जाओ, तुम सब भी अंदर चलो।
चलो अंदर चलो।
चलो।
इस तरफ चलो।
यहाँ।
हाँ हाँ चलो।
फिर जब मेरी आंख खुली तो पता चला वो लुटेरन थी। प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, मैं आपको बिना बताए छोड़कर चली गई थी और फिर मुंह उठाकर वापस भी आ गई हूँ। अगर आप मुझे घर से बाहर निकाल देंगे तो मैं बिल्कुल बुरा नहीं मानूंगी। मैं इसी लायक हूँ।
तुम्हें यह घर छोड़कर कभी नहीं जाना चाहिए था।
हम्म, ये सही कह रही है। मुझे तो समझ में नहीं आया कि तुम्हें घर छोड़ के जाने की क्या जरूरत पड़ गई। किसी ने तुमसे कुछ भी नहीं कहा था।
लेकिन जैसे आप सब लोगों ने रिएक्ट किया था जब मैंने कहा मैं प्लास्टिक सर्जरी करवाना चाहती हूँ तो आप
क्योंकि वो बेहुदा बात थी।
माँ।
ओसाना, तुम समझती क्यों नहीं? हमें तुम्हारी फिक्र है।
तुम्हारा तो ऑलरेडी इतना खूबसूरत चेहरा है, कितना ईमानदार और प्रभावशाली चेहरा है। ऐसे चेहरे पे तो लोग अपनी दिलो जान छिड़कते हैं। आना, इसे समझाओ।
कैरोलिना सही कह रही है, तुम्हारा चेहरा वाकई ईमानदार है।
बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब लोग कितने अच्छे हैं। मुझे आपके साथ दोबारा काम करके बहुत खुशी होगी। अगर आप लोग काम पर रखना चाहें, मैं मजबूर नहीं करूंगी।
ऑफ कोर्स हमें तुम्हारी ज़रूरत है।
हाँ जरूर। <laughs>
अब इतने सारे लोगों के सामने मैं कैसे कह सकती हूँ? वापस आ जाओ, लेकिन एक शर्त है, दोबारा कभी प्लास्टिक सर्जरी के बारे में मेरे सामने बात मत करना, समझ गई तुम?
शुक्रिया दादी माँ।
ओजाना, एक बात बताओ, किसकी दादी माँ हूँ? डेनिस की हूँ, कैरोलिना की हूँ? तुम्हारी दादी कैसे हो गई?
माफ़ कीजिएगा कैटरीना मैडम।
अब अक्कल आई तुम्हें? दादी माँ।
हाँ।
थैंक यू.
कितना सारा खाना बना दिया, एक हफ्ते तक खत्म नहीं कर सकते इसे।
हम्म, इसी बहाने कुछ अच्छा खाने को तो मिला है नाश्ते में।
हम्म,
अब सुबह जल्दी उठने का मन तो करेगा।
आप घबराइए मत, मैं खाना बना दिया करूँगी। पहले से भी अच्छा खाना बनाकर खिलाऊँगी, सच में।
<laughs> ये भी बहुत अच्छा बना था, खाकर बहुत मजा आ गया। अब मैं थोड़ा आराम कर लेता हूँ।
थैंक यू, बहुत बढ़िया था। अब
नहीं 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 नहीं, इसे यहीं रहने दो, मैं उठा कर ले जाऊँगी, तुम यहीं रहने दो।
अब मैं गार्डन में जा रही हूँ।
आ, क्या आप अभी तक मुझसे नाराज हैं कैटरीना मैडम? मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब मैं अपने आप को बदसूरत नहीं समझती हूँ। कैरोलिना ने कहा है मेरा चेहरा बहुत खूबसूरत है, और क्या आप जानती हैं, मैंने तो सोच लिया है मैं कैरोलिना से कहूंगी कि उस शो की होस्ट आना की जगह मुझे बना दे।
हाँ?
हाँ।
<laughs> तुम होस्ट बनोगी, तुम बातें करके ऑडियंस की जान निकाल दोगी।
मैं तो बस आपको हंसाना चाह रही थी।
हाँ, तुम मुझे हंसा रही हो, है ना?
मुझे अपने कुछ प्रोजेक्ट की लो रेटिंग के बारे में बात करनी है और ख़ास करके दूसरे स्टार गॉसिप शो के बारे में। हमारी होस्ट बहुत ही ब्राइट और स्मार्ट गर्ल है और शो प्राइम टाइम पर ऑन एयर हो रहा है। क्या प्रॉब्लम है?
हो सकता है कि 80 परसेंट ऑडियंस इंटरनेट देख रही हो, क्योंकि वहां पर स्टार्स की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है।
तो फिर हम इस बारे में क्या कर सकते हैं?
क्यों ना हम अपने शो को डेली सोप बना दें और इसे इवनिंग न्यूज़ से पहले ऑन एयर कर दें, और हमें इसको 10 से 15 मिनट छोटा करना होगा।
आइडिया अच्छा है।
मैं इससे सहमत नहीं हूं। हमारे पास डेली एपिसोड के लिए इतना मटेरियल नहीं है।
लेकिन कंटेंट होना ज़रूरी है। हम स्टार्स के साथ कुछ एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज शूट कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी के पर्सनल एक्सपीरियंस के बारे में बता सकते हैं, लेकिन ऐसा करने में हमें दिक्कत पेश आ सकती है।
कैसी दिक्कत?
क्योंकि इंटरव्यू कर पाना अलीना के बस का काम नहीं है। ये स्टार्स को सवाल पूछते वक्त फैक्ट्स को हवा में उड़ा देती है। सोसाइटी सेगमेंट होस्ट को हर फैक्ट के बारे में पता होना चाहिए।
आज तक मेरे काम से किसी को दिक्कत नहीं हुई है। मैं एक प्रोफेशनल हूँ।
फिर तुम्हारे शो की रेटिंग्स इतनी लो क्यों है? हाँ, हर चैनल सोशल इवेंट्स को कवर करता है और हर एक को स्टार गॉसिप चाहिए जो ऑलरेडी इंटरनेट पर अवेलेबल है। एक होस्ट का काम होता है ऑडियंस की अटेंशन को हासिल करना और ये देखना कि वो टीवी स्क्रीन से बिल्कुल न हटे। रेटिंग हाई करने का यही एक तरीका है, लेकिन अलीना ये नहीं कर पाएगी।
तुम सही कह रही हो। हमें नई होस्ट की ज़रूरत है। हम आज से ही ऑडिशन स्टार्ट कर देंगे।
हम दूसरे होस्ट से बात कर सकते हैं। मैं अलीना को रिप्लेस करूँगी।
लेकिन तुम ऑलरेडी एक शो कर रही हो। फिर तुम ये क्यों करना चाहती हो? ये तुम्हारा जॉनर नहीं है। ऑडियंस को कंफ्यूज क्यों करना चाहती हो?
लेकिन मैं सिर्फ एक शो होस्ट नहीं हूँ, मैं इस चैनल का चेहरा भी हूँ, है ना? मेरी शो की वजह से ये चैनल पॉपुलर हुआ है। मुझे समझ में नहीं आता कि ऑडिशंस करके किसी ऐसे को हायर करने में क्या मतलब है जिसे कुछ नहीं आता। चैनल की प्रोड्यूसर होने के नाते ये बात तुम्हें सोचनी चाहिए थी।
सलाह देने के लिए तुम्हारा शुक्रिया। क्या यहाँ किसी को और कुछ कहना है? दरवाज़ा बंद करो प्लीज़। तुम्हारा ऐसा करने की हिम्मत कैसे हुई?
मैंने क्या किया है? मैंने तो चैनल की बेहतरी के लिए एक सलाह दी है जो सबको पसंद आई। तुम इतनी अपसेट क्यों हो?
मैं तुम्हारे इस बिहेवियर से अपसेट हूँ। तुम एक साथ दो शो होस्ट करना चाहती हो और तुम ऐसा करने के लिए किसी भी हद तक जा रही हो। तुम्हें क्या लगता है ऐसा करने से रातों रात हमारी रेटिंग हाई हो जाएगी? हाँ, ओके। हाँ, मैं समझ सकती हूँ कि तुम्हें अपने काम से बहुत प्यार है और तुम इस चैनल की बेहतरी के लिए सोच रही हो, लेकिन तुम बदतमीज हो गई हो। तुम्हें रूल्स को फॉलो करना होगा। मैं तुम्हारी कोई बदतमीजी बर्दाश्त नहीं करूंगी, चाहे तुम कोई भी हो।
तुम मेरी बात का गलत मतलब निकाल रही हो। मेरा इरादा गलत नहीं था।
हमेशा याद रखना, तुम मेरे शो की होस्ट हो और मैं जनरल प्रोड्यूसर हूँ और मैं डिसाइड करूंगी कि कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी है। तुम्हें मेरा काम सिखाने का ना तो हक है और ना ही कोई अथॉरिटी।
तुम मेरे सोचे मुताबिक ही रिएक्ट कर रही हो। ओके कैरोलिना, रुकते हैं और देखते हैं।
याद रखना कि जब बात काम की आएगी तो मैं तुम्हारी ननद नहीं हूँ, मैं तुम्हारी बॉस हूँ, समझ गई?
मैं तुम्हारी बॉस बनने की कोशिश नहीं कर रही थी, बिल्कुल नहीं। हो सकता है मैं अपने आइडियाज़ को लेकर ज़रा ज़्यादा ही एक्साइटेड थी। अगर मैंने लिमिट क्रॉस कर दी तो I am sorry. हम क्रिएटिव लोग हैं, हम ऐसे ही होते हैं। अगली बार मैं बोलने से पहले सोचूंगी, मैं वादा करती हूँ।
अब तुम जा सकती हो।
और हाँ, आज तुमने जो भी कहा है उसमें से कुछ आइडियाज़ ऐसे थे जो बहुत अच्छे थे।
अब हार तुम्हारी और जीत मेरी होगी।
लेकिन तुम दूसरा शो होस्ट नहीं करोगी। मैं कामयाब होने के लिए ऐसे तरीके नहीं आजमाना चाहती। ये मेरी बिजनेस स्ट्रेटजी है।
हाँ, मैं समझ सकती हूँ।
हेलो डेनिस सर, आप कैसे हैं?
हेलो, कैसे हो तुम?
मैं अच्छा हूँ। मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। हमने अभी अभी एक नए सिक्योरिटी सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया है। ये डिजिटल ऑपरेटर सिस्टम है। आप ये सब देखकर खुश होंगे। मैं आपको पुरानी और नई प्रोडक्शन दोनों का टूर कराता हूँ। प्लीज़।
क्या आज के लिए सब कुछ रेडी है?
हाँ, शायद सब रेडी है।
शायद से मतलब? क्या सारे प्रॉप्स आ चुके हैं?
तुम्हें कौन से प्रॉप्स चाहिए?
प्रॉप से मेरा मतलब क्रिएटिव टाइल से है। उसकी डिलीवरी इंपॉर्टेंट है।
लेकिन मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया।
तो अब मैंने बता दिया ना, मुझे इसी वक्त सेट पर टाइल्स चाहिए।
शोर क्यों मचा रही हो?
मुझे अपनी कंपनी के प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने का एक बहुत अच्छा मौका मिला है, लेकिन जिन सैंपल्स के बारे में मुझे आज बात करनी है वो अभी तक सेट पर डिलीवर नहीं हुए हैं।
मैं अभी वेयरहाउस जाकर सैंपल्स ले आती हूँ।
तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं वीडियो इंसर्ट्स के ज़रिए इन टाइल्स को बेहतर तरीके से शोकेस करने की पूरी कोशिश करूँगा।
इससे काम नहीं चलेगा। Yana को जाने दो। पूरी टीम बिजी है और मैं भी बहुत बिजी हूँ। आइटम नंबर्स कैटलॉग में लिखे हुए हैं।
बस करो। स्क्रिप्ट में प्रॉप के बारे में नहीं लिखा है, इसलिए बकवास बंद करो।
मैं अपने मन से नहीं कह रही हूँ। आज की मीटिंग में कैरोलिना ने सही कहा है, हमें प्रॉप्स को ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। तो अगर मैं टाइल्स के बारे में बात कर रही हूँ तो उन्हें सेट पे होना बहुत ज़रूरी है। मैं उसकी बात से सहमत हूँ। क्या तुम हो?
मैं कैब लेकर वेयरहाउस चली जाऊंगी, तुम फिक्र मत करो।
लेकिन पैसे मैं दूंगा।
नहीं, मेरे पास पैसे हैं, मैं दे दूंगी।
प्लीज़ ध्यान से जाना और बॉक्स उठाने के लिए किसी की मदद मांग लेना, बहुत हेवी होंगे।
अच्छा ठीक है।
क्या बात है, मेरी बहन का बड़ा ख्याल रखा जा रहा है। तुम्हें उसका चेहरा बहुत ज़्यादा पसंद है, है ना?
Yana का चेहरा, या ऐसा कहूँ कि मेरा चेहरा। तुम अब भी मुझसे बहुत प्यार करते हो ना?
चुप रहो, एक शब्द भी मत बोलना।
तुम्हें ये मानना ही होगा कि मैं अब आना हूँ, डेनिस की पत्नी हूँ। मैं तुम्हारी कभी नहीं हो सकती।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम्हें इलाज की जरूरत है।
हाय, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
हाय, आना ने शो के लिए टाइल्स के सैंपल कलेक्ट करने के लिए भेजा है, इसलिए वेयरहाउस जा रही हूँ।
मैं वहीं से आ रहा हूँ। क्यों ना मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँ और फिर हम साथ में चलें?
नहीं, तुम इंतज़ार मत करो, मुझे नहीं पता कितना वक्त लग जाएगा और तुम बिज़ी भी तो बहुत होगे।
नहीं, मेरा आज का काम खत्म हो चुका है। मैं टाइल्स ढूंढने में तुम्हारी मदद करता हूँ और फिर हम स्टूडियो साथ में चलते हैं, अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो।
ठीक है, फिर मैं काम कर लेती हूँ।
क्या यही है?
ऊपर तो लिखा है कि इसका चेरी ब्लॉसम पैटर्न है। एना ने ये नहीं मंगवाया है।
क्या तुम्हें फ्रेंच आती है? क्यों ना हम दोनों अलग अलग ढूंढें। मैं उस तरफ जाकर देखता हूँ। तुम्हें अगर यहाँ पर कुछ मिलता है तो मुझे बता देना, और बॉक्स खुद मत उठाना, ओके?
हाँ, मुझे फ्रेंच बोलना नहीं आता। हेलो,
Yana, कैसी हो तुम?
टाइल्स नहीं मिल रही है, लगता है वक्त लग जाएगा। एक मिनट रुको। आह, नहीं नहीं, ये भी वो नहीं है। हम्म, मैं दूसरे बॉक्स भी चेक कर रही हूँ।
जिस नंबर पर आपने कॉल किया है वो इस वक्त सेवा में नहीं है।
यहां पर क्या हो रहा है?
Damn it. क्या आप हमें सुन रहे हैं? ओवर।
हाँ, मैं आपको सुन पा रहा हूँ, कहिए क्या बात है?
अंदर वेयर हाउस में क्या हो रहा है? दरवाजे बंद क्यों हो गए हैं?
जरूर कोई इमरजेंसी आई होगी सर।
तुम सिक्योरिटी हेड हो, तुम्हें कुछ पता नहीं है।
सर, नए सिक्योरिटी सिस्टम में थोड़ा सा ग्लिच आ गया है सर। सिस्टम डिजिटल है, इसलिए दरवाजे बंद हो गए हैं और ब्लैकआउट की वजह से सारे कैमरे भी ऑफलाइन हो गए हैं। अंदर कुछ भी नजर नहीं आ रहा है सर।
जल्दी करो, सिस्टम को ठीक करो। यहाँ दोबारा काम करना चाहते हो या नहीं? ये नई टेक्नोलॉजी किसी काम की नहीं है।
Yana, कहाँ हो तुम? तुम ठीक हो?
मैं यहाँ हूँ।
क्या तुम्हारे ऊपर कुछ गिरा? आखिर हुआ क्या था?
मैं कार्ट से टकरा गई थी।
तुम्हारा फोन टूट गया है और मेरा फोन कार में ही छूट गया है।
मुझे माफ कर दो, ये मेरी वजह से हुआ है। मैं नुकसान की भरपाई कर दूंगी।
घबराओ मत, इंपॉर्टेंट यह है कि तुम ठीक हो।
इसी वक्त पता करो कि वेयर हाउस में क्या हुआ है।
क्या हुआ? मेरे प्यार ने तुम्हें इतना अंधा कर दिया कि तुम्हें पता नहीं तुम कहाँ जा रहे हो।
जानती हो क्या चल रहा है? तुम्हारी जिद की वजह से वेयर हाउस के अंदर फंस गई है वो।
उसे कुछ नहीं होगा, वो हमेशा बच ही जाती है। ठीक है, डेनिस भी फैक्ट्री गया हुआ है, मैं उसे कॉल करके पूछती हूँ कि क्या हुआ। शायद वो ड्राइव कर रहा है। ठीक है, मैं चीफ इंजीनियर को भी कॉल करती हूँ। हाँ, मैं एना डेब्रोवॉल्स्की बोल रही हूँ। क्या डेनिस डेब्रोवॉल्स्की वहाँ पर है? वो चला गया? अभी खबर मिली है कि हमारा एक कलीग आपके वेयरहाउस के अंदर फंस गया है, क्या ये सच है?
घबराइए मत, यहाँ पर सब कुछ ठीक है। दरवाजे एक्सीडेंटली बंद हो गए थे। सिस्टम के ग्लिच की वजह से अंदर ब्लैक आउट हो गया है। हाँ हाँ, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन हमें पता नहीं है कितना वक्त लगेगा इन दरवाज़ों को खोलने में और हमें पावर को रिस्टोर करने में।
तो फिर जितना जल्दी हो सके इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो। सिस्टम में ग्लिच हो गया है, इसलिए वहाँ ब्लैकआउट हो गया है, वो दरवाज़ा नहीं खोल पाएंगे।
अब तुम खुश हो? वो वहां तुम्हारी वजह से गई थी और अब वो वहां फंस गई है, सिर्फ तुम्हारी वजह से।
वहाँ एक्सपर्ट्स की भीड़ लगी हुई है, उसे कुछ नहीं होगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
सुनो आना, तुम इसी वक्त मेरे साथ वेयर हाउस में अपनी बहन के पास जा रही हो।
लगता है जैम हो गया है। मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन दरवाज़ा खुल नहीं रहा है। तुम ठीक हो? तुम तो कांप रही हो।
Thank you.
आखिर और कितना टाइम लगेगा? इस ब्लैकआउट की वजह से मुझे कॉल पर कॉल आ रहे हैं। मुझे जवाब दो। ओवर।
Yana कैसी है? Yana, वही लड़की जो टाइल्स कलेक्ट करने आई थी, क्या अब भी वो अंदर है?
और मेरा हस्बैंड कहाँ है? तुमने कहा था कि वो चला गया, लेकिन उसकी कार अभी भी पार्किंग लॉट में पड़ी है।
हेलो सर, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? हमारे सीईओ डेनिस भी इस वक्त वेयरहाउस के अंदर लॉक हो चुके हैं। हमने सिक्योरिटी वीडियो में अभी अभी देखा है। हमें पता चला है वह किसी लड़की के साथ अंदर गए हैं।
ओवर मतलब कॉपी दैट.
इसका मतलब डेनिस और Yana एक साथ वेयर हाउस में है। दरवाज़ा खोलो। मैंने कहा अभी के अभी खोलो। अगर दरवाजे को नहीं खोला तो मैं तुम सबको सड़क पर ले आऊँगी, तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद कर दूँगी। डेनिस, डेनिस, क्या तुम अंदर हो? क्या तुम मुझे सुन सकते हो? मैं जल्दी तुम्हें यहाँ से बाहर निकालूँगी डार्लिंग।
हेलो सिक्योरिटी, मेरी बात सुनो। अगर तुमने इसी वक्त यहाँ आकर यह प्रॉब्लम सॉल्व नहीं किया तो हमारी नौकरी गई समझो। मेरी बात सुन रहे हो?
हाँ सर, मैं सुन पा रहा हूँ। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं सर, बस हमें थोड़ा वक्त और दीजिए, हम उन्हें अभी बाहर निकाल लेंगे सर।
घबराओ मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। डरने की ज़रूरत नहीं है। हम जल्द ही बाहर निकल जाएँगे। बस थोड़ा सा वेट कर लो। फाइनली किसी ने दरवाज़ा खोल दिया। तुम ठीक हो? क्या तुम चल पाओगी? हम्म?
कैसी हो तुम? ठीक तो हो ना? कोई चोट तो नहीं आई?
ये ठीक है, लेकिन बहुत डर गई है।
बेबी, मैं बहुत घबरा गई थी, मुझे तुम्हारी फ़िक्र हो रही थी।
आराम से, आराम से,
तुम यहाँ क्या कर रही हो बेबी?
मैं यहाँ अपनी बहन को बचाने के लिए आई थी, फिर पता चला कि तुम भी वेयर हाउस में स्टक हो।
संभल कर आओ।
मैं बहुत डर गई थी। तुम्हें कुछ हो तो नहीं गया ना?
It's okay, इट्स ओके, डरने की कोई ज़रूरत नहीं, सब ठीक है।
मैं माफ़ी चाहता हूँ सर, सिस्टम का ट्रायल था इसीलिए यह ग्लिच हुआ, लेकिन भरोसा कीजिए हम जल्दी ही पता लगा लेंगे।
ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं,
शुक्र है सब ठीक हो गया है।
सब ठीक है। चलो अब यहाँ से।
क्या तुम सच में ठीक हो?
हाँ, जब मुझे पता चला मैं लॉक हो चुकी हूँ तो थोड़ा घबरा गई थी। वहाँ बहुत अंधेरा था।
समझ सकता हूँ। शुक्र है तुम ठीक हो।
मुझे बहुत बुरा लग रहा है, मैंने तुम सबको डरा दिया। पता नहीं ये सब मेरे साथ ही क्यों होता है। मैं जहाँ भी जाती हूँ मुसीबत खड़ी कर देती हूँ। सच में समझ नहीं आ रहा ये सब मेरे साथ ही क्यों होता है।
बेबी क्या सोच रहे हो? मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो?
मैं Yana के बारे में सोच रहा था। मुझे लगता है उसे अंधेरे से डर लगता है और उसे बंद कमरों में घुटन होती है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। और उसकी बातें भी बिल्कुल वैसे ही थी जैसे तुम बिज़नेस सेंटर में किया करती थी। याद है तुम्हें?
हाँ याद है।
उसके एक्सप्रेशंस भी बिल्कुल तुम्हारे जैसे ही थे। एक पल के लिए मुझे ऐसा लगा कि वो तुम ही हो, ना कि तुम्हारी बहन Yana.
क्या पता Yana मेरी जैसी बन गई हो एक्सीडेंट के बाद। पहले तो वो ऐसा कभी नहीं करती थी।
हाँ, हो सकता है। चलो मैं शावर लेके आता हूँ।
बिज़नेस सेंटर में आखिर ऐसा क्या हुआ था? उसके चेहरे पर उसने ऐसा क्या देख लिया था कि बस उसी के बारे में बोल रहा है?
मुझे सपनों में एंड्री की जगह डेनिस ही नज़र क्यों आता है? आखिर इसकी वजह क्या है?